बॉलीवुड इंडस्ट्री में हमने देखा है कि कई सारे एक्टर्स अपने नाम के साथ एक्सपेरिमेंट्स करते रहते हैं। कभी अपनी स्पेलिंग में एक्स्ट्रा ए जोड़ देंगे तो कभी एक्स्ट्रा एस जोड़ देंगे। न्यूमरोलॉजी में भी बहुत बिलीव करते हैं और नाम के जो वर्ड्स है वो कितने नंबर के होने चाहिए उस हिसाब से ये एक्टर्स अपने नाम में एक्स्ट्रा ए एस या एक्स्ट्रा कोई भी लेटर जोड़ देते हैं। इन सेलिब्रिटीज को ऐसा करने के लिए कौन कहता है? इन सेलिब्रिटीज का विश्वसनीय एस्ट्रोलॉजर कौन है? चलिए हम आपको मिलवाते हैं। ये एस्ट्रोलॉजर वो है जिसका करण जौहर, वरुण धवन, सिद्धार्थ मल्होत्रा, ajay devgn, संजय दत्त जैसे एक्टर्स के साथ उठना बैठना है। इन एस्ट्रोलॉजर की पिक्चर्स इन सभी Stars के साथ तो है ही, इसके अलावा कई सारे प्रोड्यूसर्स, film मेकर्स इस एस्ट्रोलॉजर को अपनी फिल्मों में स्पेशल thanks भी देते हैं। जी हाँ, करण जौहर ने शेरशाह film में इन्हें स्पेशल thanks दिया था। ये हैदराबाद बेस्ड एस्ट्रोलॉजर है Balu Munnangi, जिनके बॉलीवुड के कई सारे सेलिब्रिटीज के साथ पिक्चर्स हैं। बॉलीवुड इंडस्ट्री में जब किसी सेलिब्रिटी के करियर में कोई प्रॉब्लम आती है या चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही होती है, फिल्में फ्लॉप हो रही होती है या फिल्में अटक जा रही होती है, तो ये सेलिब्रिटीज़ इसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं। ये न्यूमरोलॉजी के हिसाब से इन्हें अपने नाम में बदलाव करने को कहते हैं। इसके अलावा पाम रीडिंग के भी एक्सपर्ट है, यानी कि बॉलीवुड इंडस्ट्री के एस्ट्रो से रिलेटेड जितने भी सोल्यूशंस है वो Balu Munnangi ही देते हैं। Balu Munnangi की हाल ही में ajay devgn के साथ पिक्चर्स सामने आई, जिसमें ajay devgn ने काले कलर का कपड़ा पहना है और सिर पर टीका लगाया है। ajay devgn ने Balu Munnangi के साथ केरला के सबरीमाला टेम्पल में दर्शन किए और वहीं की ये पिक्चर्स वायरल हो रही है। इनफैक्ट ajay devgn को मीडिया ने भी इसी गेटअप में कैप्चर किया। कहा जा रहा है कि ajay devgn अपनी आने वाली फिल्मों को लेकर चिंतित है कि उनकी फिल्में बिना किसी हर्डल के रिलीज हो जाए। जाहिर सी बात है ajay devgn कई बड़े प्रोजेक्ट्स में नजर आने वाले हैं। आने वाले समय में rrr film जो ऑलरेडी अटक चुकी है, जिस पर कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई है, गंगूबाई काठियावाड़ी की रिलीज डेट हमेशा पोस्टपोन होती रह रही है। साथ ही ajay devgn रनवे लेकर आ रहे हैं, ये film रिलीज नहीं हुई, उससे पहले ही film का नाम ajay devgn को चेंज करना पड़ा। मेडे नाम रखा गया था, बाद में film को रनवे 34 नाम दिया गया। इसके अलावा ajay devgn की भुज film जो आई थी वो बुरी तरीके से फ्लॉप हुई। शायद यही कारण है कि करियर में ये जो हर्डल्स आ रहे हैं इनको दूर करने के लिए ajay devgn स्पिरिचुअल पाथ अपना रहे हैं। Balu Munnangi सिर्फ ajay devgn के साथ ही नहीं नजर आए, बल्कि कुछ ही दिनों पहले करण जौहर जब अपनी आने वाली film रॉकी और रानी की प्रेम कहानी दिल्ली में शूट कर रहे थे, वहां पर भी Balu Munnangi ने जाकर सेट का मुआयना किया और एस्ट्रो के हिसाब से सेट कैसा होना चाहिए, क्या कुछ होना चाहिए या किस तरह की पूजा होनी चाहिए, ये सब उन्होंने वहां पर जाकर गाइड किया। कहा जाता है कि करण जौहर तो अंध भक्त है Balu Munnangi का, और करण जौहर ने सिद्धार्थ मल्होत्रा और कियारा आडवाणी को भी इनसे कांटेक्ट करने को कहा था। तो कई सारे बॉलीवुड इंडस्ट्री के कलाकार जो है वो इस वक्त Balu Munnangi के पास ही जाते हैं अपनी एस्ट्रो प्रॉब्लम्स के लिए। अब सबसे बड़ी चीज़ ये है कि ये इंडस्ट्री जो इस तरह की फिल्में बना चुकी है कि सुपरस्टिशियस बिलीफ्स कुछ नहीं होते हैं, बस लोगों के दिमाग का हवा होता है, ये सिर्फ बेवकूफ़ बनाने वाली बातें हैं, वो सेलिब्रिटीज़ खुद पर्सनल लाइफ में इतने सुपरस्टिशियस होते हैं, ये Balu Munnangi के साथ इन लोगों की पिक्चर्स प्रूव करती है। इसके अलावा हमने देखा है कि किस तरीके से एकता कपूर के हाथ में उंगलियों से ज़्यादा अंगूठियां हैं।